अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए टेक्निकल टॉक्स को और प्रेस कीजिए बेल आइकन लेटेश वीडियो देखने के लिए नमस्कार दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ यूट्यूब की नहीं है एक अपडेट के बारे में के बारे में तो दोस्तों आपको करना सबसे पहले वीडियो को लाइक कर देना वीडियो को जद्यादा शेयर करना ना भूले और चेनल टेक्निकल टॉक्स पे नहीं भी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर दे और जो घंटी का निशान उसको दबा दे त दोस्तो यूटूप की तरफ से जो अपडेट आया उसका जो मेल है वो सबी को कल मिला था उन सभी लोगों को मिला है जिनका monetization already enable हो चुका उनके add जो उल्रेडी चल रहे है तो उपर इस तरह का जो आपको mail दिख रहा है इस तरह का mail सबको आया है यह है midroll ads को लेकर अगर आपको नहीं पता midroll ads क्या होते हैं तो सबसे पहले बता देता हूं कि यूट्यूपर अभी क्या हो रहता दस minute के वीडियो में midroll ads आते थे मतलब बीच के अनल जो add आते हैं वीडियो में एक से ज़् start हो जाएंगे तो उससे क्या होगा आपकी जो earning है वो increase होने के chances बहुत जादा हो जाएंगे तो बहुत ही अच्छा update है दोस्तों आपको कुछ setting करके इसको enable कर लेना है तो मैं सबसे पहले आपको बताता हूं किस तरह से आपको enable करना है तो दोस्तों सबसे पहले आपको YouTube studio मे लोगिन कर लेना है यहां पर आपको जाना है monetization section पर जैसे आप जाएंगे तो यहां देखिए आपको यहां पर message दिखेगा notification दिखेगा to help increase your monetization potential we are updating mid draw eligibility and preferences you can change your preferences by July 27 2020 तो यहां देखिए action यहां पर देखिए action पर जैसे आप क्लिक करेंगे तो learn more है और open preferences है अगर आपको जा दिखा हुआ है कि अभी तक क्या हो रहा था 10 मिट तक के वीडियो जो थे वह eligible थे mid draw ads के लिए लेकिन अब 8 मिनिट के जो वीडियो वह भी start हो जाएंगे जुलाई एंड से इसके अलवा जो वीडियो जो 10 मिनिट के हैं जिन पर already mid draw ads लगे वे हैं उन पर इसका कोई फरक नह पर क्लिक कर देना है उससे क्या होगा सारे जो वीडियो जो 8 मिनिट से उससे ज्यादा के उन सब पर mid draw ads आ जाएंगे इसके अलावा दोस्तों एक और option है अगर आप चाहें कि आप मैनूली चेक करना चाहिए existing videos को और new videos है उनको उसके बाद में mid draw ads लगाना चाहें तो आपक आपको कोई problem है तो नीचे आप comment करके बताएं ताकि मैं उसको reply कर सकूँ और दोस्तों वीडियो को जददा like करें और share करना ना भूले ताकि और तक भी ये videos पहुंच सके और इस तरह के informative और videos देखने के लिए आपको चेनल को subscribe जरूर कर देना है और जो घंटी के निशान उसको दबा देना है ताकि आने वाले videos के notification आप तक पिलते रहे हैं तो दोस्तों आज के लिए इतना ही मिलते हैं next video में thank you